प्रसाद फाइबर्स प्राइवेट लिम्टेट गेवराई जिला बीड के डाइरेक्टर राम प्रसाद सुनी से कमोडिटीज कंट्रोल डॉट कॉम ने इस साल महराष्ट में कॉटन के उत्पादन बीड जिले में कॉटन की स्थिति आने वाले दिनों में प्राइस राम प्रसाद जी ये बताईए कि महराष्ट में इस साल कितना कॉटन पैदा होने का अनुमान है और बीड जिले की क्या इस्थिति है महराष्ट में मेरे आंदा से 65 से 68 लाग गाट का ही उत्पादन होने का अनुमान है महारश्टर में इस साल कोटन का प्लांटिंग कम हुआ है स्वयविन का प्लांटिंग बढ़ गया है विधर्ब, हिंगोली, नांदेड और पर्वन डिस्टिक में का स्वयविन का प्लांटिंग काफी बढ़ गया है इस वज़े से ये एरिया कम हो चुका है और यहां का एरिया ज्यादातर कवरेज होने वाला था लातूर डिस्टिक और उस्वनवाट डिस्टिक से लेकिन वो उतना हुआ नहीं लातूर डिस्टिक में अल्रेडी स्वायव उनका ही ट्रेंड है वहाँ पर कपास का उत्पादन होता नहीं तो 65 से 68 लाग गाट के उपर मुझे उत्पादन देखता नहीं है और बीड जिले की बात करें तो क्या पोजीशन है इस बार कॉटन पैदावार की बीड डिस्टिक माराटवाणा में सबसे बहत्रीन डिस्टिक माना जाएगा कॉटन के क्वालिटी और पैदावार में फिर ब क्या अगर हम बात करें तो जन्वरी महीने से सीजन के अंति तक प्राइस किस एक रेंज में रह सकते हैं जन्वरी महीने में प्राइस चलीस हजर पांसों से एक तलीस हजार रुपय देखी जा सकती है अभी जो कॉटन के अराइवल का प्रेशर यह प्रेशर तीन हपते तक फ्रेशर कम हो जाएगा और उसके बाद इसमें काफी इंविश्ट्मेंट आ जाएगी जैसे बिछले साल इसमें काफी थीजी आई थी और इस साल इसमें इंविस्ट्मेंट ज्याद आएगां आपको क्या लगते हैं गिश्जन का अन्त आएगा उस समय तक कॉटन के प्राãy आज की तारिक में जो इसके कोट साते हैं एक्सपोर्ट के लिए यह सबसे सस्तिरूई इंडिया की है क्या आपके एरिया बीड में CCI की खरीद देखी जा रही है कोटन में इस समय एक्सपोर्टर की कैसी डिमांड है अगले तीन महिने में इन में किस तरह का प्राइस मुमेंट और डिमांड देखी निखो मिलेगी कोटन सीड में और कोटन ऑईल केक में भीतर के पंदरा दिन में पचास एक रुपे का करेक्शन आ सकता है मतलब निचले सतर पर जा सकता है और वो लिस्ट पॉइंट रह सकता है उसके बाद इसमें तीजी ही दिखती है अपने राम प्रसाद जी Commodities Control.com से बात की इसके लिए धन्यवाद